चलिए दोस्तों, आज थोड़ा सा नेटवर्क का मुझे इशू दिखाई दे रहा है, वाईफाई थोड़ा सा स्लो दिखाई दे रहा है मुझे। मेरी आवाज क्लियर है तो हम लोग सेशन को कंटिन्यू आगे करते हैं। लता वाघमारे, मेरी वॉइस क्लियर है तो जल्दी से चैट बॉक्स में लिखिए C clear. Okay, that's it. तो चलिए दोस्तों, ज्यादा विलंब न करते हुए हम लोग सीधे सीधे स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को। और आज जैसा कि आप लोगों को पता है, आज के MASTER CLASS में हम लोग आज कुछ ऐसे स्टेप्स को जानेंगे जिनको फॉलो करने के बाद Network Marketing बिजनेस में, Direct Selling बिजनेस में किसी भी व्यक्ति का सक्सेस हंड्रेड परसेंट गारंटेड है। तो आप सभी लोग Network Marketing बिजनेस में जो सफल होना चाहते हैं, जो सक्सेस होना चाहते हैं, वो आज के सेशन को ध्यान से अटेंड कीजिएगा। देखिए दोस्तों, जो लोग भी आज इस सेशन में हैं, ये प्रूव करते हैं कि आप लोग सक्सेस होना चाहते हो, आप लोग सफल होना चाहते हो, इसीलिए आज की तारीख में आप लोग इस सेशन में आए हुए हो। तो मैं आप सभी महत्वाकांक्षी लोगों का, सभी शानदार लोगों का, सभी ड्रीमर्स का आज के इस शानदार MASTER CLASS में मैं आप लोगों का welcome करता हूं। Welcome you all. दोस्तों, आज Network Marketing बिजनेस में सफल होने के लिए आपको तीन बेसिक चीजों की आवश्यकता होती है। वो तीन चीजें क्या हैं, यदि आपको सफल होना है तो एक एक करके समझते चलिएगा। और फिर आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोग थोड़ा सा समझ लीजिए कि यदि Network Marketing बिजनेस में सक्सेस होना है तो आपको तीन बेसिक कौन-कौन सी चीजें हैं जिनको समझना है। सबसे पहली चीज होती है नॉलेज, दूसरी चीज होती है प्लानिंग, तीसरी चीज होती है एक्शन। आपको Network Marketing बिजनेस में सक्सेसफुल होने के लिए सबसे पहले तो आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, उसके बाद में फिर आपको प्लानिंग करनी है और फिर प्लानिंग के ऊपर आपको एक्शन करना है। नॉलेज, प्लानिंग एंड एक्शन, ये तीन चीजों के ऊपर काम करना है, राइट। यदि क्लियर हो गया तो जल्दी से मुझे लिखिए C clear. Knowledge, planning, action, तीन चीजों के ऊपर काम करना है। जल्दी से लिखेंगे चैट बॉक्स में C clear. Knowledge, planning, action, किस किस के ऊपर काम करना है? नॉलेज, प्लानिंग, एक्शन, इन तीन चीजों पे आपको काम करना है। अब आप बोलेंगे सर नॉलेज क्यों चाहिए?
नॉलेज एक्चुअली इसलिए चाहिए क्योंकि नॉलेज से मिलता है कॉन्फिडेंस। नॉलेज से क्या आता है? कॉन्फिडेंस। और Network Marketing बिजनेस में सक्सेसफुल होने के लिए कॉन्फिडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। और जितने लोग मानते हैं कि कॉन्फिडेंस इंपॉर्टेंट है तो जल्दी से चैट बॉक्स में लिखेंगे C I, confidence important, C I, confidence important. जितने लोगों को लगता है कॉन्फिडेंस इंपॉर्टेंट है तो जल्दी से लिखेंगे सी आई, जल्दी से लिखिए C I, confidence important, confidence important, C I. चलिए, that's great. तो ये कॉन्फिडेंस आता है नॉलेज से। कॉन्फिडेंस कहां से आता है? कॉन्फिडेंस नॉलेज से आता है, राइट। इसीलिए नॉलेज लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कॉन्फिडेंस से क्या आता है? कॉन्फिडेंस से आता है रिजल्ट। कॉन्फिडेंस से क्या आता है? रिजल्ट। क्योंकि जब तक आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं होगा, जब तक कोई भी व्यक्ति आपके बातों के ऊपर विश्वास नहीं करेगा। इसीलिए आपकी बातों पर विश्वास करने के लिए लोगों को आपके ऊपर पहले कॉन्फिडेंस होना चाहिए। और आपके ऊपर कॉन्फिडेंस जब होगा, जब लोगों को, जब आपको कॉन्फिडेंस होगा। तो इसीलिए सबसे पहले हमें नॉलेज लेनी है जिससे कि ज्यादा से ज्यादा अपने अंदर कॉन्फिडेंस हो। जब आपका कॉन्फिडेंस दिखाई देगा सामने वाले व्यक्ति को तो वो आपके साथ ज्वाइन भी करेगा और आपका प्रोडक्ट भी परचेज करेगा। दूसरी चीज होती है प्लानिंग। आपको नॉलेज हो गई है काम को कैसे करना है, अब उसकी आपको प्लानिंग करनी होती है और प्लानिंग करने के बाद में फिर आपको एक्शन करना होता है। तो चलिए अभी देखिए नॉलेज किन किन चीजों की जरूरी है, ये देखिए आप लोग, नॉलेज किन किन चीजों की होनी चाहिए। आपको इन सारी चीजों की नॉलेज चाहिए। सबसे पहले आपके पास में नॉलेज होनी चाहिए इंडस्ट्री की। ये इंडस्ट्री क्या है, Direct Selling बिजनेस क्या है, Direct Selling बिजनेस का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर क्या है, ये आपको नॉलेज होनी चाहिए, राइट। उसके बाद में फिर आपको नॉलेज होनी चाहिए कंपनी की। किसकी नॉलेज होनी चाहिए? कंपनी की। कंपनी के बारे में किन किन चीजों की नॉलेज होनी चाहिए? सबसे पहले कंपनी के प्रमोटर्स कौन है, कंपनी के मालिक लोग कौन है। दूसरी चीज आपको नॉलेज होनी चाहिए कंपनी का प्रोफाइल क्या है, कंपनी का अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। तीसरी चीज की नॉलेज आपको होनी चाहिए कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं, चौथी चीज की नॉलेज होनी चाहिए कंपनी का प्लान और पे आउट क्या है, हम मेहनत करेंगे तो पैसा कितना मिलेगा, कब कब मिलेगा। और पांचवी चीज हमें पता होना चाहिए कि कंपनी की प्रमोशनल सपोर्ट्स क्या है, कंपनी हमें किस किस तरीके से सपोर्ट करती है, ये नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद में आपके पास नॉलेज होनी चाहिए फोर बेसिक्स की। आपको पता है दुनिया के किसी भी काम को करने के लिए बेसिक्स लगते हैं। क्या लगते हैं? बेसिक्स। दुनिया के किसी भी काम में सक्सेसफुल होने के लिए बेसिक्स लगते हैं। Network Marketing बिजनेस में भी सक्सेसफुल होने के लिए बेसिक्स लगते हैं। तो यहां भी आपको बेसिक्स की नॉलेज होनी चाहिए। बेसिक्स क्या है? List, invitation, show the plan and follow up. ये चार बेसिक्स हैं, इनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद में फिर आ जाता है सिस्टम। आपको सिस्टम की नॉलेज होनी चाहिए, सिस्टम की नॉलेज होनी चाहिए। सिस्टम मीन्स इस बिजनेस को करने का तरीका क्या है। अभी सिस्टम के सिक्स पॉइंट्स होते हैं, dream, list, invitation, show the plan, be hundred percent user of products and be a team player. इनकी आपको थोड़ा नॉलेज होनी चाहिए। इसके बाद में फिर आपको एडवांस ट्रेनिंग भी होनी चाहिए, एडवांस नॉलेज भी आपके पास होनी चाहिए। आपका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, आपकी स्किल्स कैसी होनी चाहिए, आपके पास में टूल्स कौन कौन से होने चाहिए, उन टूल्स को यूज कैसे करना है, ये नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। इसके बाद आपके पास होनी चाहिए लीडरशिप। क्या होनी चाहिए? लीडरशिप। अभी लीडरशिप क्यों जरूरी होती है? लीडरशिप जरूरी होती है अपनी टीम को मल्टीप्लाई करने के लिए, अपनी टीम को रिटेन करने के लिए, अपनी टीम को आगे बढ़ाने के लिए आपको लीडरशिप बहुत इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको इन सारी चीजों को लेके कुछ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा, राइट? फिर आपको समझ में आ जाएगा कि यस सर, ये तो बहुत लोग गलती करते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि हम लोग जोड़ते तो जाते हैं, लेकिन लोग हम आगे बढ़ते जाते हैं, पीछे वाले लोग सोते जाते हैं। कितने लोग इस बात से सहमत हैं कि सर हम लोगों को आगे ज्वाइन करते जाते हैं लेकिन लोग पीछे सोते जाते हैं? इस बात से कितने लोग सहमत हैं? सर हम आगे बढ़ते जाते हैं, लोग सोते जाते हैं। कितने लोगों के साथ ये हो रहा है? आपको पता है Network Marketing बिजनेस में दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Network Marketing बिजनेस में दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, आपके साथ लोग जुड़ने चाहिए। नंबर वन, आपके साथ बिजनेस में लोग जुड़ने चाहिए। नंबर टू, जुड़े हुए लोग काम करना चाहिए।
Network Marketing बिजनेस में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपके साथ लोग जुड़ने चाहिए, जुड़े हुए लोग आपके साथ काम करने चाहिए। जो लोग इस बात से एग्री हैं वो लोग जल्दी से चैट बॉक्स में लिखेंगे A agree, write down A, A for agree. जो लोग इस बात से सहमत हैं कि लोग जुड़ने चाहिए और जुड़े हुए लोग काम करने चाहिए। आज मैं आपको दोनों ही तरीके बताऊंगा जिससे आपके साथ लोग जुड़ेंगे भी और जुड़े हुए लोग काम करेंगे भी। आज ये दोनों चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। If you are ready, यदि आप लोग तैयार हैं तो, यदि आप लोग तैयार हैं तो आज मैं दोनों ही चीजें आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपके साथ लोग जुड़ने चाहिए और जुड़े हुए लोग काम करने चाहिए। चलो, तो जो जो लोग रेडी हैं जानने के लिए कि लोग कैसे जुड़ने चाहिए और जुड़े हुए लोग कैसे काम करना चाहिए, तो जल्दी से आप चैट बॉक्स में लिख दीजिए आर रेडी। फिर मैं आपको ये दोनों चीजें बताने वाला हूँ। आज का जो हमारा जो MASTER CLASS है वो बेसिकली हम इन दो चीजों के ऊपर ही रखने वाले हैं। Today's master class network marketing business में सक्सेसफुल होने के लिए, to get success in network marketing, देखिए Network Marketing बिजनेस में सक्सेसफुल होने के लिए दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, आपके साथ लोग ज्वाइन करने चाहिए, ज्वाइन करने चाहिए। एंड नंबर टू, ज्वाइन किए हुए लोग, ज्वाइन किए हुए लोग काम करना चाहिए। ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग मानते हो ये इंपॉर्टेंट है? कितने लोग मानते हैं ये इंपॉर्टेंट है कि सर ये दोनों ही चीजें हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं? क्या क्या? हम्म, ये देखिए, ये दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। मैं इनको थोड़ा सा शॉर्ट कर रहा हूं जिससे कि मुझे लिखने में और आपको समझने में आसानी रहे। क्या क्या इंपॉर्टेंट है? आपके साथ ज्वाइन लोग, लोग ज्वाइन करने चाहिए और नंबर दो, ज्वाइन किए हुए लोग आपके साथ काम करने चाहिए। राइट? लिख लीजिए यदि आप लोग सेटिस्फाई हो तो अभी हम इसके आगे बात करेंगे। लिख लीजिए दोनों चीजें। आपको सक्सेस होना है Network Marketing में तो ये दोनों चीजों को ध्यान देना होगा।
चलिए गुड, वेरी गुड। सो दोस्तों अभी हम लोग बात करेंगे आपके साथ लोग ज्वाइन करने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए। मालूम है लोग ज्वाइन करने के लिए आपको चार काम करने हैं, वन टू थ्री एंड फोर। लोग ज्वाइन करने के लिए आपको चार काम करने हैं। नंबर वन, आपको लिस्ट बनानी है, लिस्ट बनानी है। नंबर टू, जिन लोगों की लिस्ट बनाई है उनको इनविटेशन करना है, उनको अपॉइंटमेंट लेना है। क्या करना है? इनविटेशन देना है उनको बिजनेस को समझने के लिए। इनविटेशन विद एडिफिकेशन, महत्व के साथ उनको इनविटेशन देना है, काम को समझने के लिए अपॉइंटमेंट लेना है। Number three, show the plan, show the plan करना है। And number four, follow up करना है। अभी मैं आपको इन एक एक चीज करके इनको समझाऊंगा। मैं आपको फॉलो अप करना है। ये चार काम करने हैं। यदि आप ये चार काम ईमानदारी से करोगे तो हंड्रेड परसेंट लोग आपके साथ बिजनेस में ज्वाइन होंगे। It's guaranteed कि लोग आपके साथ ज्वाइन होंगे। यदि आप ये चार काम करते हो तो लोग आपके साथ ज्वाइन होने ही वाले हैं, राइट? ये पहला काम करना है। उसके बाद अभी आपके साथ में लोग आ तो गए हैं, आपके साथ में लोग आ तो गए हैं, लेकिन आपके जुड़े हुए लोग काम करें, उसके लिए आपको क्या करना है? उसके लिए आपको वापस सबसे इंपॉर्टेंट काम जो करना है वो करना है आपको खुद बी अ टीम प्लेयर। आपको एक अच्छा टीम प्लेयर बनना है। यदि आप ये चाहते हैं कि आपके साथ आए हुए लोग काम करें, यदि आप ये चाहते हैं कि आपके साथ आए हुए लोग काम करें, तो आपको एक तो ये काम करना है, be a team player, right. इससे ऊपर आपको एक काम और करना है। क्या करना है? Be hundred percent user of products, be hundred percent user of products. आपको अपनी कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उनका हंड्रेड परसेंट यूजर बनना है।
यदि आप ये चाहते हैं आपके साथ आए हुए लोग काम करें, आपके साथ आए हुए लोग प्रोडक्ट यूज करें, तो आपको ये दो काम करने हैं। अभी मैं इनको भी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। ये पहला काम, ये दूसरा काम। यहां तक क्लियर हो गया तो जल्दी से लिखिए चैट बॉक्स में सी। यदि यहां तक क्लियर हो गया है तो जल्दी से लिखेंगे चैट बॉक्स में सी। राइट। अब देखिए, अब हम एक एक करके इन चीजों को समझेंगे, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला पॉइंट हम पकड़ते हैं, लिस्ट बनानी है। राइट, लिस्ट बनानी है। अब इस लिस्ट को लेके कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब लिस्ट को लेके कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। नंबर एक, जो लिस्ट को लेके जो इंपॉर्टेंट बात है वो जो मैं आपको बता रहा हूं, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नंबर एक, सबसे पहला पॉइंट लिस्ट को लेके बड़ी लिस्ट बनानी है। क्या करना है? बड़ी लिस्ट बनानी है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है लिस्ट को लेके। आपकी लिस्ट बड़ी से बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि आपकी जितनी बड़ी लिस्ट होगी उतना बड़ा आपका बिजनेस होगा। राइट। लिस्ट क्या होनी चाहिए? लिस्ट आपकी बड़ी होनी चाहिए। Point number one. Point number two, list को रेगुलरली अपडेट करना है। लिस्ट को रेगुलरली अपडेट करना है। यदि आपने सिर्फ एक ही बार लिस्ट बनाई, आपने सिर्फ एक ही बार लिस्ट बनाई और आपने दोबारा लिस्ट को अपडेट नहीं किया, तो आप इस बिजनेस में सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। क्लियर कट बात। पॉइंट नंबर थ्री, जिन लोगों को आप लिस्ट में ऐड कर रहे हो, जिन लोगों को आप लिस्ट में, जिन लोगों को आप लिस्ट में ऐड कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, उनके साथ रिलेशन बिल्डिंग करनी है। उनके साथ रिलेशन बिल्डिंग करनी है। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, लोग लिस्ट तो बना लेते हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि लिस्ट को अपडेट नहीं करते, और लिस्ट को अपडेट भी कर लेते हैं ना तो लोगों से रिलेशन बिल्डिंग करते हैं।
और आपको एक कमाल की बात बताऊं, यदि आप लिस्ट तो बना रहे हो लेकिन लिस्ट को आप रेगुलरली अपडेट नहीं कर रहे हो ना, वो लिस्ट किसी मतलब की नहीं है। List is of no use. आपकी लिस्ट किसी मतलब की नहीं है यदि आप लिस्ट के ऊपर रिलेशंस बिल्ड नहीं कर रहे हो। आप लिस्ट बनाते जाइए, बनाते जाइए, बनाते जाइए, बनाते जाइए। If you are not maintaining relations with those people, with those prospect, it is of no use. Simple सी बात। मेरा मानना ऐसा है कि आपको लिस्ट को बनाने के साथ साथ सबसे पहले आपको उनके साथ में रिलेशंस बिल्ड करने चाहिए। अब ये रिलेशंस बिल्ड कैसे किए जाते हैं ये आपको सीखना है। पता है आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, खूब सारी लिस्ट बना लेंगे वो, लेकिन फिर भी ये तो रोते रहेंगे कि मेरे पास तो लिस्ट ही नहीं है। उनके मोबाइल में बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर्स भरे पड़े रहेंगे, मोबाइल में बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर्स होंगे, लेकिन उसके बावजूद भी पता है क्या बोलेंगे? बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर्स होने के बावजूद भी क्या बोलेंगे? मेरे पास तो लिस्ट ही नहीं है, मैं किसको प्लान दिखाऊं, मैं किससे बात करूं। ये इश्यू सिर्फ उन लोगों के साथ आता है जिन लोगों के लिस्ट के ऊपर रिलेशंस बिल्ड नहीं हो रहे हैं। और यदि आप लिस्ट बनाते हो, साथ ही साथ आप रिलेशन बिल्ड करते हो, तो आपको ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आती है। आपके पास में daily every day fresh fresh लोग कनेक्ट होते जाते हैं और साथ में उनसे आपके रिलेशंस बिल्ड होते जाते हैं। आप लोगों में से कितने लोगों को आपने ये कहते हुए सुना है, तेरे लिए तो मैं जान दे सकता हूं? सुना है आप लोगों ने? मैं तेरे लिए जान दे सकता हूं, क्या बात कर दी यार, तेरे लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूं। सुना है आप लोगों ने? नहीं सुना है। फिल्मों में ही सुना है, लाइव सुना है? नहीं सुना। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूं, I can do anything for you, सुना है ना? ये पता है कौन लोग बोलते हैं? आप बताओ कौन लोग बोलते हैं ये? ऐसे कौन बोलते हैं? जल्दी से बताओ, चैट बॉक्स में लिखो मुझे। ऐसे कौन बोलता है मैं तेरे लिए जान दे सकता हूं, मैं तेरे लिए कुछ भी कर सकता हूं, तो एक बार बोल के तो देख। कौन बोलता है ऐसे? जल्दी से बताओ, चैट बॉक्स में लिखो मुझे। चैट बॉक्स में लिख के बताइए कौन बोलता है ये बातें, फिर मैं आपको बताऊंगा कौन बोलता है। जल्दी से मुझे बताइए कौन बोलता है। Let me see who says this thing. अभी तक किसी ने भी नहीं लिखा, किसी को नहीं पता ये बात। आपसे किसी ने नहीं बोला कॉलेज में तेरे लिए जान दे सकता हूं करके? कोई बात नहीं। राजेंद्र देहरिया जी बोल रहे हैं, वो बोलता है जो अपना बहुत खास होता है, जो सर के साथ जुड़ जाते हैं, मेरे साथ जुड़ जाते हैं क्या? बेस्ट फ्रेंड। चलिए मैं बताता हूँ, ये वो बोलता है जिसके साथ रिलेशंस बहुत अच्छे होते हैं। ये वो बोलता है जिसके साथ आपके रिलेशंस बहुत अच्छे होते हैं। जिसके आपके साथ रिलेशन बहुत अच्छे होंगे ना, वो जान भी दे देगा, ब्लड भी दे देगा, पैसा भी दे देगा, जो मांगोगे वो दे देगा। कितने लोग इस बात से सहमत हैं कि जिसके साथ हमारे संबंध अच्छे होते हैं वो कुछ भी दे देगा? तो एक बात बताइए, जब वो कुछ भी दे सकता है तो वो दस बीस हजार रुपए ज्वाइनिंग के लिए नहीं दे सकता वो? हाँ जी, पता है ऐसे लोग क्या करते हैं, आपसे ये भी नहीं पूछेंगे किस लिए पैसे मांग रहे हो, ये भी नहीं पूछेंगे किस लिए पैसे मांग रहे हो। सीरियसली आप ही उनको बताओगे कंपनी है, प्रोडक्ट है, जुड़ना है, ये करना वो करना है। वो पता है आपको क्या बोलेंगे? जो तुझे अच्छा लगे देख ले अपने आप, ये पैसे पकड़। ये वो लोग बोलते हैं जिनके साथ आपके रिलेशंस अच्छे होते हैं। तो इसीलिए सिर्फ लिस्ट बनाना इंपॉर्टेंट नहीं है, लिस्ट बनाने के साथ साथ उनसे रिलेशंस बनाना इंपॉर्टेंट है। अच्छा, हम रिलेशन बना के किसी को कुछ गलत नहीं दे रहे हैं, हम रिलेशन बना के उनको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं जो अपॉर्चुनिटी सिर्फ उनकी ही नहीं, उनकी आने वाली जनरेशंस को भी फायदा देने वाली है। हम उनको ऐसी चीज दे रहे हैं। वो बात अलग है कि अभी उनको शायद इस चीज की समझ ना हो, शायद उनको इस चीज की नॉलेज ना हो। शंकर बायन जी, आप फेस को उधर करके बैठिए लाइट की तरफ, लाइट की तरफ फेस करिए, आप उधर घूम जाइए, ऐसे घूम जाइए, this way घूम जाइए आप, आप लाइट की तरफ फेस कीजिए आप, तो फिर आपका फेस दिखाई देगा, नहीं तो मुझे लाइट ही दिखाई देती रहेगी सिर्फ, और आपकी लाइट का चौंधा मेरी आंखों पे पड़ता रहेगा। आप लाइट की तरफ फेस करके बैठ जाइए तो आपका चेहरा दिखाई देगा मुझे। आपकी लाइट है ना, पीछे नहीं आनी चाहिए, हमेशा ध्यान रखो लाइट आपकी हमेशा आगे होनी चाहिए। अभी आप लोगों को मेरा चेहरा क्लियर दिखाई दे रहा है क्या? मेरा फेस क्लियर दिखाई दे रहा है? क्योंकि मेरे, मैंने पीछे की सारी लाइट बंद की हुई है। मैंने ऑफिस में कम से कम कितनी लाइट्स लगी होंगी, पंद्रह बीस लाइट लगी है, पंद्रह बीस लाइट है, लेकिन मैंने सिर्फ आगे की वन टू थ्री फोर सिर्फ चार लाइट जला रखी है, बाकी सोलह लाइट बंद है कम से कम, सिर्फ आगे की जली हुई है। क्यों? क्योंकि आगे की जलने से आपको मेरा फेस दिखेगा, मैं पीछे की जला दूं तो आपको फेस क्लियर नहीं दिखाई देगा। इसलिए जितने भी लोग हैं ना, आगे की लाइट जला के रखा करो, राइट। तो यस, बात कहाँ हो रही थी? Relation building is very much important. Relation बनाना है तो आज मैं आपको तरीका बताता हूँ रिलेशन बनाने का तरीका क्या है। कितने लोग सीखना चाहते हैं प्रोस्पेक्ट से रिलेशन बनाना, कितने लोग सीखना चाहते हैं? आज मैं आपको सबसे पहले वो सिखाऊंगा, how to make relations with the prospect. जो लोग सीखना चाहते हैं जल्दी से लिखो चैट बॉक्स में मी।
कौन कौन लोग सीखना चाहते हैं प्रोस्पेक्ट से रिलेशन बनाना? वेरी गुड, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। आप लोग सीखना चाहते हैं। मैं आपको ना कुछ पॉइंट्स नोट करवाऊंगा, आपको कुछ मैं पॉइंट्स नोट करवाऊंगा, वो पॉइंट्स आपको पॉइंट ध्यान में रखने हैं और इन पॉइंट्स को आप फॉलो करोगे ना, आपके इतने अच्छे रिलेशन बन जाएंगे, इतने अच्छे रिलेशन बन जाएंगे कि जब कभी भी आप उनको प्लान दिखाने के लिए बोलोगे ना, वो ना तो प्लान देखने के लिए मना करेंगे ना आपको पैसे देने के लिए मना करेंगे। बस रिलेशन बना लीजिए। तो चलो रिलेशन बनाना आज मैं आपको सिखाता हूँ, राइट। तो हम आगे चलते हैं, सबसे पहले इधर आ जाते हैं। आज हम आपको सिखाएंगे रिलेशन बिल्ड करना। ये लीजिए, यहां से आगे स्टार्ट करते हैं। हम रिलेशन बिल्ड करने के लिए वन टू थ्री फोर, मैं आपको सिर्फ टेन पॉइंट्स बताऊंगा रिलेशन बिल्ड करने के लिए। ये टेन पॉइंट्स को आपको फॉलो करना है। Four five six seven eight nine and ten. ये देखिए ten points for relation building. ये रिलेशन बिल्ड करने के लिए ten points. Point number one, point number one, say good morning to them. उन्हें गुड मॉर्निंग करिए। Say good morning to them with good quote, with good story. उन्हें कोट के साथ, एक अच्छे कोट के साथ, एक अच्छी स्टोरी के साथ, एक अच्छे मैसेज के साथ, है ना। आप क्या कीजिए, उनको गुड मॉर्निंग कीजिए, उनको मैसेज कीजिए। क्या कीजिए, उनको मैसेज कीजिए, सर गुड मॉर्निंग, और साथ में एक स्टोरी या एक मैसेज। यदि आप स्टोरी के साथ कहना चाहें तो आप मेरी स्टोरी के साथ कह सकते हैं। मैं एवरीडे तो एक स्टोरी भेजता ही हूँ सभी लोगों को। मेरे यूट्यूब पे आपको एक स्टोरी एवरीडे मिलती है। अभी आपको लगातार काफी सारी, अभी तो लगभग ये समझ के चलो कि तीस स्टोरी तक तो आपको डेली मिलने वाली है, बाकी आगे को भी मैं देते रहूंगा। तो आपको क्या करना है, एक स्टोरी डेली भेज देनी है गुड मॉर्निंग के साथ।
यदि वो स्टोरी देखेंगे तो उनको स्टोरी अच्छी लगेगी, और यदि आपने दो चार दिन स्टोरी लगातार भेज दी तो वो इंतजार करने लगेंगे कि आपको स्टोरी भेजने वाले हो। पहला काम तो ये करना है, ठीक है। दूसरी चीज, दूसरा स्टेप, उनसे बीच बीच में पूछ लेना है, क्या मेरे मैसेज से, मेरे मैसेज से आपको कोई तकलीफ तो नहीं है? ये दो चार महीने में एक बार मैसेज डाल के आप पूछ सकते हो। एक ही व्यक्ति को बार बार नहीं पूछना है। नए लोगों को जिनको आप मैसेज भेज रहे हो उनको पूछ लो एक बार, मेरे मैसेज भेजने से आपको कोई तकलीफ तो नहीं है? नहीं नहीं नहीं, तकलीफ कैसी है, अच्छा लगता है, that's good. यदि कोई बोलता है हाँ जी मुझे बड़ी तकलीफ है, इमीडिएट मैसेज बंद कर दो। वैसे ऐसे एक आधी होता है, हजार लोगों में से एक आधी निकलेगा जिसको आपके मैसेज से तकलीफ होगी, अदरवाइज तकलीफ होती रही है। मैं बीच बीच में पूछते रहता हूँ, हाँ जी आपको मेरे मैसेज से कोई तकलीफ तो नहीं हो रही है? तो उल्टा बोलता है अरे सर कैसी बात कर रहे हो आप, आपका मैसेज तो आता है, हमें मोटिवेट करता है, आपकी स्टोरी हमें बहुत अच्छी लगती है, तो मैं भेजता रहूँ आगे को? हाँ हाँ सर भेजते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ रहा है? तो थोड़ा सा उनका इस बात का ध्यान रखिए, मतलब उनको इरिटेटिंग ना लगे। आप उनसे ये बीच में पूछ सकते हो एक आध बार, सर मेरे मैसेज भेजने से आपको कोई तकलीफ तो नहीं है? यदि वो बोलते हैं हाँ हाँ है जी बिल्कुल मत भेजो, बंद कर दीजिए, अदरवाइज तो भेजते रहिए, right. Point number two. Point number three, wish, उनको विश करना है, विश हिम और हर, क्योंकि मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकती है ना। विश हिम और हर ऑन बर्थडे, एनिवर्सरी, उनके बर्थडे पर, उनके एनिवर्सरी पर उनको क्या कीजिए, विश कीजिए, विश कीजिए, wish you happy birthday, wish you happy anniversary. अब आप बोलेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा इसके बारे में, उनकी एनिवर्सरी कब है, उनका बर्थडे कब है? उसके लिए मैं आपको एक पॉइंट लिखवा रहा हूं, ऐड हिम और her as a friend on Facebook.
उनको फेसबुक के ऊपर आप एज ए फ्रेंड ऐड कर लीजिए अपने साथ। वो कैसे कर सकते हो? उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए, उनको फेसबुक पर सर्च कीजिए, उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए। जब आप उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेंगे, वो आपकी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे, और जब वो आपकी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे, आप उनको thank you बोलिए, और फिर उनकी जितनी भी पुरानी पोस्ट पड़ी हैं उन पोस्ट को एक एक करके ऊपर से नीचे तक देखते चलिए। डेली आधा घंटा सोशल मीडिया पे दीजिए इन्हीं चीजों के लिए। यहाँ फेसबुक को यूज करते वक्त एक खतरा है, फेसबुक को यूज करते वक्त एक खतरा है, उस खतरे से सावधान रहिए। कौन सा खतरा है, कौन बता सकते हैं मुझे? फेसबुक यूज करने पर एक डेंजर है, खतरा। क्या खतरा है, कौन बता सकते हैं? जल्दी बोलो, चैट बॉक्स में बताइए। फेसबुक को यूज करने पर खतरा क्या है? फेसबुक को यूज करने पर एक खतरा है, आपको डेली आधा घंटा फेसबुक यूज करना है। जिन लोगों के साथ में आप रिलेशन बिल्ड कर रहे हो उनकी प्रोफाइल चेक करने के लिए, फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने के लिए, आपको उनको विश करने के लिए, वहां से उनके बारे में जानकारी लेने के लिए, उनकी पोस्ट को लाइक करने के लिए, उनकी पोस्ट को कमेंट करने के लिए आपको आधा घंटा देना है एवरी डे। लेकिन फेसबुक को यूज करते वक्त एक खतरा है, वो खतरा क्या है? वो खतरा क्या है किसी को मालूम है? मैं बता देता हूं खतरा क्या है। खतरा ये है, रील मत देखना, रील मत देखना, वो खतरा है। क्यों रील देखना खतरा है? हाँ, वो नशा है। रील देखना क्या है? एक नशा। आपको रील देखने का नशा चढ़ गया ना, तो आप न तो किसी को लाइक करोगे, न किसी को कमेंट करोगे, न किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजोगे। आपका आधा घंटा नहीं, आपका एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटे कब रील देखने में निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ, फिर आपको समझ में आएगा। अब लेकिन जो गलती करेंगे भाई, मैंने आपको पहले बता दिया है, अब आप गलती करोगे तो मर्जी आपकी है। एक बार एक हाथी था और एक लोमड़ी थी। सुनो ध्यान से, ये स्टोरी आने वाले टाइम में मैं उसके ऊपर भी लेके आ जाऊंगा, यूट्यूब के ऊपर आपको स्टोरी मिल जाएगी, लेकिन ये स्टोरी मैं आपको पहले बता रहा हूं। एक हाथी था और एक लोमड़ी थी। Story of an elephant and a fox.
ठीक है, सुनो ध्यान से। एक हाथी था और एक लोमड़ी थी। हाथी अपलाइन था, लोमड़ी डाउनलाइन थी। दोनों जा रहे थे। चलते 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 लोमड़ी बोलती है, अपलाइन अपलाइन, बोले हाँ। बोले मुझे बड़ी तेज पानी प्यास लगी है। तो अपलाइन क्या करता है? डाउनलाइन का पूरा ख्याल रखता है। दे दिया जी, अपलाइन के सूंड में पानी था, हाथी के सूंड में पानी था, अपलाइन ने उसको थोड़ा सा पानी पिला दिया। ठीक है, फिर थोड़ी दूर चले, थोड़ी दूर चले, थोड़ी दूर चले, फिर बोलती है अपलाइन अपलाइन मुझे और पानी प्यास लगी है। उसके सूंड में जो थोड़ा बहुत पानी बचा था वो फिर पिला दिया, ले पी ले। अब फिर आगे चलते गए, आगे चलते गए, आगे चलते गए, अपलाइन अपलाइन मुझे बहुत तेज पानी प्यास लगी, अब मुझसे नहीं चला रहा जा रहा, अब मैं गिरने वाली हूँ। अपलाइन बोला गिर मत, मर मत, रुक रुक थोड़ी देर, भाग मत। बोले क्या करना है? बोले है ना मैं मुंह खोल रहा हूँ, मेरे मुंह में अंदर घुस जा और जाके है ना उधर पेट में खूब सारा पानी है, जाके पी ले, लेकिन बस एक बात का ध्यान रखना। बोले क्या? ऊपर मत देखना। अपलाइन ने क्या बोला? जाके पानी पी ले पेट में, लेकिन शर्त है ऊपर मत देखना। ठीक है अपलाइन, आप जैसा बोलोगे मैं वैसा ही करूंगी। हाथी के पेट में घुस गई, जाके खूब सारा पानी पिया, पेट भर के पानी पिया। अभी बोलती है अपलाइन को क्या पता है मैं ऊपर देखूंगी तो अपलाइन को कैसे पता चलेगा, अपलाइन को कैसे पता लगेगा कि मैंने ऊपर देखा कि नहीं देखा। लेकिन एक बात बताओ, अपलाइन ने मना क्यों किया था ऊपर देखने के लिए? अब ये तो मैं देखूंगी तभी पता चलेगा। तो लोमड़ी ने क्या किया, ऊपर ऐसे देखा तो देखा हाथी का कलेजा लटका हुआ है। भूखी लोमड़ी, लाल कलर का कलेजा। उसने सोचा अपलाइन को क्या पता है, एक बाइट ले लेती हूँ। छलांग लगाई, एक बाइट ली। हाथी को दर्द हुआ, हाथी को पता चल गया इसने ऊपर देख लिया। अब उसने एक बाइट लिया, अब भूखी लोमड़ी, हाथी का कलेजा, एक बाइट लेने के बाद में क्या हुआ, अरे एक और ले लेती हूँ, अपलाइन को क्या पता चल रहा है अंदर। और वो देखते देखते वो हाथी का पूरा कलेजा खा गई। हाथी का जैसे कलेजा खा गई, हाथी मर गया, हाथी का मुंह बंद हो गया। अब हाथी का मुंह बंद हो गया, हाथी बाहर मर गया, लोमड़ी अंदर मर गई।
हाथी की बात मान लेती तो ना हाथी मरता ना लोमड़ी मरती, लेकिन हाथी की बात नहीं मानी, हाथी भी मर गया, अपलाइन भी मर गया और डाउनलाइन भी मर गया। ये स्टोरी मैंने आपको इसलिए सुनाई, फेसबुक पे मैंने आधा घंटा रोज काम करने के लिए बोला है, लेकिन रील देखने के लिए मना किया है। रील देखोगे तो आपका पूरा समय फेसबुक खा जाएगा। फिर आप मुझसे ये मत कहना कि सर हमारा तो समय बर्बाद हो गया, हम तो लुट गए, हम तो बर्बाद हो गए, हम तो फेसबुक में फंसे रह गए। इसीलिए स्टोरी मैंने आप लोगों को सुनाई है। ऊपर मत देखना, मतलब रील्स नहीं देखनी है, जो काम बोला जा रहा है सिर्फ उतना काम करना है। क्लियर हो गया तो जल्दी से लिख दीजिए चैट बॉक्स में सी क्लियर, मैसेज क्लियर लिख दीजिए जल्दी से फास्ट। मैसेज क्लियर हो गया। रिलेशन बिल्ड करने की बात की जा रही है, तो ये रिलेशन बिल्ड करने के लिए मैंने आपको बताया, इस बात का आपको ध्यान रखना है। चलिए गुड। तो उसको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए फेसबुक पर, उसको ऐड कर लीजिए फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज के, और फिर उसको वहां से विश करना चालू कीजिए, उसके बारे में सब पता चल जाएगा आपको, right. Number five, invite him, invite him और हर एट your home. अपने घर पे उनको इनवाइट करिए। कभी-कभी उनको चाय पे घर पे इनवाइट कीजिए। जिनसे आपको रिलेशन बनाना है उनसे मैं बता रहा हूं आपको, उनको अपने घर पे इनवाइट कीजिए, उनके वाइफ के साथ, उनके हस्बैंड के साथ, है ना, उनको इनवाइट कीजिए। Number six, make a call once in fifteen days, once in fifteen days at least. कम से कम पंद्रह दिन में एक बार तो फोन पे जरूर बात कर लीजिए। सारे काम मैसेज से नहीं होते, कम से कम पंद्रह दिन में एक बार जरूर फोन पे बात कर लीजिए। मैसेज भेजना एक अलग चीज होती है, फोन पे बात करना एक अलग चीज होती है, राइट। पॉइंट नंबर सेवन, उनके सुख दुख में शामिल होइए।
आपको यदि पता चल जाए कि उनके साथ कोई प्रॉब्लम हो गई है, उनकी तबीयत खराब हो गई है, उनके फैमिली में कोई ट्रेजिडी हो गई है, या उनके घर में किसी बच्चे का जन्म हुआ है, या उनके घर में कोई अच्छा काम हुआ है, उनके सुख दुख में शामिल होइए। वो रिटायर हुए हैं, उनके घर में बच्चे का जन्म हुआ है, कोई भी काम हुआ है, उनके सुख दुख में शामिल होइए। डिजिटल और फिजिकल, यदि वो बुला रहे हैं तो फिजिकली जाइए। देखिए, सुख में तो बिना बुलाए नहीं जाना है, एक बात का ध्यान रखिएगा, सुख में बिना बुलाए नहीं जाना है, डिजिटली विश करना है। यदि वो बुलाएं तो पक्का जाना है, लेकिन दुख में बिना बुलाए जाना है, इस बात का ध्यान रखना है। सुख में बिना बुलाए नहीं जाना है, दुख में बिना बुलाए जाना है। आपको पता चल गया उनका एक्सीडेंट हो गया है, सारे काम छोड़ के उनसे जाइए, उनका हालचाल पूछिए, उनसे मिलके आइए। उनके फैमिली में कोई ट्रेजिडी हो गई है, जाइए उनसे मिलके आइए, सांत्वना दे के आइए। कोई भी यदि दुख की बात हुई है तो जाइए मिलके आइए, और सुख की बात है तो फोन पे उनको विश कीजिए, फोन पे उनको बधाई दीजिए। और यदि वो आपको बुलाते हैं फिर तो जरूर जाइए, सारे काम छोड़ के जाइए। समझ में आ गया? इससे रिलेशन बिल्ड होते हैं। पॉइंट नंबर एट, उन्हें गिफ्ट दीजिए। मैं ये नहीं बोल रहा उन्हें कार देनी है गिफ्ट में, घर देना है गिफ्ट में। ऑकेजनली जिस तरीके का कोई प्रोग्राम है, कोई ऑकेजन है, कोशिश कीजिए गिफ्ट दीजिए। गिफ्ट में एक बुका हो सकता है, अभी उनका बर्थडे है, आप बर्थडे पे जाइए एक बुका लेके चले जाइए विश करने के लिए। आप एक पेन का सौ रुपए का एक सेट लेके चले जाइए, एक डायरी लेके चले जाइए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ बहुत महंगा दीजिए, नहीं नहीं नहीं, आपको जो भी लगता है जितना आप एफर्ट कर सकते हो वो दे के आइए। जब आप किसी को कुछ देते हो ना और उसको ऐसी चीज दे दो, मैं पता है आपको क्या करता हूँ, मैं गिफ्ट में क्या देता हूँ आपको बताऊं। मैं किसी की शादी होती है, किसी का बर्थडे होता है, या फिर मतलब इस तरीके की कोई भी एक्टिविटी होती है, तो मैं गिफ्ट में क्या देता हूँ आपको, मैं सीक्रेट बता रहा हूँ मेरा। अब आप लोग चाहो तो उसको कॉपी कर सकते हो, चॉइस is yours. मैं गिफ्ट में फोटो फ्रेम करवा के देता हूँ उसको, मैं उसका फोटो फ्रेम करवा के देता हूँ। मैं उसके फेसबुक से जहां से भी निकल सकते हैं मैं उसके अच्छे अच्छे चार छह फोटो निकाल लेता हूँ और उनका एक कोलाज बनवाता हूँ, उसको फ्रेम करवाता हूँ और फ्रेम करवा के उसको लैमिनेटेड बढ़िया सा, जिससे कि वो उसकी दीवार पे लगा रहे, मैं उसको दे के आ जाता हूँ।
वो जिंदगी में कभी इस फोटो को निकाल के घर से बाहर नहीं फेंकेगा। It's my promise. और जिसको आपने फोटो दे दिया, चाहे उसके शादी पर, चाहे बर्थडे पर, चाहे एनिवर्सरी पर, ये समझ लीजिए वो उसके दिल में घर कर गया हो। दो सौ ढाई सौ रुपए का बन जाता है। कितने का बनता है? दो सौ ढाई सौ रुपए का बनता है मात्र, ओनली। और उसको बढ़िया सा लेमिनेशन करवाइए और बढ़िया सा लेमिनेशन करवा के पीवीसी के ऊपर बनता है, पीवीसी के ऊपर बनता है बढ़िया वाला। और उसको दे के आ जाइए और नीचे अपना नाम लिख दीजिए, फ्रॉम राजेंद्र देहरिया जी। अब जब जब वो फोटो देखेगा, फोटो को देखिए कोई ऐसी जगह, अब अच्छा फोटो निकाला आपने, उनके बढ़िया फोटोज निकाले फेसबुक से, अब वो बढ़िया बढ़िया फोटो डाल दिए उधर, तो क्या करेगा उस बंदा, उसको किधर लगाएगा? ड्राइंग रूम में, बेडरूम में। और जब भी फोटो पे निगाह जाएगी, वाह राजेंद्र देहरिया जी ने दिया फोटो। अब आप मुझे बताइए राजेंद्र देहरिया जी, अब आप उसको यदि प्लान दिखाने के लिए इनवाइट करोगे, आप मुझे बताइए वो टाइम देगा कि नहीं देगा?
यस सर,
टाइम देगा,
देगा टाइम सर,
ज्वाइन करेगा,
ज्वाइन करेगा, पैसे भी देगा।
पैसे भी देगा। दो सौ रुपए का दाना डाला, वहां से जितना चाहो उतना बिजनेस निकाल सकते हो।
यस।
इसीलिए बोलता हूं ये it is an investment, ये आपके बिजनेस का इन्वेस्टमेंट होता है। तो आपको समय समय पर इस तरीके के, उन्होंने बर्थडे पार्टी में बुलाया बच्चे के बर्थडे में, तो जाहिर सी बात है उनका बच्चे का बर्थडे है तो फोटो पड़े होंगे फेसबुक के ऊपर, स्टेटस पे लगा लेते हैं लोग, वहीं से निकाल लीजिए कुछ फोटो और एक बढ़िया सा फ्रेम करवा लीजिए, दो सौ ढाई सौ रुपए का होगा। जाइए और पैक करवा के लेके जाइए और गिफ्ट पकड़ा के आ जाइए। और जब वो गिफ्ट खोलेंगे, मैं कसम से बोल रहा हूं, जितने भी लोग गिफ्ट लेके आए होंगे ना, उनमें सबसे अच्छा गिफ्ट आपका होगा। मेरी टीम में एक लड़की थी, प्रियंका गुप्ता, उसका क्या हुआ, उसकी शादी थी, उसने मुझे शादी में इनवाइट किया। सुनिएगा ध्यान से, मैंने उसके लिए उसके और उसके हस्बैंड का एक फोटो बनवाया। एक्चुअली क्या है, उन्होंने उनकी प्री वेडिंग हुई, प्री वेडिंग सेरेमनी होती है ना आजकल, आपको पता है शादी से पहले प्री वेडिंग सेरेमनी होती है। वो लोग कुछ, अरे आजकल तो अनंत अंबानी की इतनी हुई है, सब सीख गए प्री वेडिंग प्री वेडिंग, तो उसकी भी प्री वेडिंग हुई। तो प्री वेडिंग के उसने फोटोज डाल रखे थे फेसबुक के ऊपर। मैंने उसकी प्री वेडिंग के तीन चार फोटो लिए, उसमें से जो बेस्ट फोटो थे वो वाले फोटो का मैंने एक फ्रेम बना के उसको दे दिया। मैं शादी में गया, उसको वो फोटो दे के आया। अब शादी के बाद जब फोटो खोलते हैं, शादी के बाद जब गिफ्ट निकालते हैं ना सारे, कौन कौन क्या क्या देके गया, उन लोगों ने जब मेरा गिफ्ट देखा, लिटरली मुझे फोन आया thank you बोलने के लिए। अब सोचो, गिफ्ट देने के बाद कौन किसको thank you बोलता है इतना? शादी के बाद मुझे फोन करके thank you बोला, सर आपका गिफ्ट बहुत अच्छा लगा। और मैं आज भी गारंटी के साथ कह सकता हूं कि वो फोटो उनके ड्राइंग रूम में आज भी लगा होगा। वो दुनिया को भूल सकते हैं लेकिन मुझे नहीं भूलेंगे। तो आपको एक आइडिया दिया है मैंने रिलेशंस बिल्ड करने के लिए। क्लियर हो गया? चलो गुड। नेक्स्ट, उन्हें गिफ्ट दीजिए, राइट। नाइन, उनके साथ कभी कभी टी पार्टी कीजिए। देखिए, एक तो टी पार्टी होती है कि आप उनको अपने घर बुला लीजिए, राइट। दूसरा कभी होता है, कभी आप उनके साथ में चाहो तो किसी रेस्टोरेंट वगैरह में भी बैठ सकते हो। उनको कभी रेस्टोरेंट वगैरह में बुला लीजिए, मैं इधर से निकल रहा था, आप कहाँ हैं, आपके साथ एक कप चाय हो जाएगी तो अच्छा लगेगा, है ना। इस तरीके से अभी किसी के साथ भी आप एक कप बैठ के चाय पी लोगे तो क्या लगता है, वो एक कप चाय will cost hardly hundred rupees दोनों का मिला के, आपका और उनका। लेकिन आपकी ये पचास रुपए की चाय है ना, ये समझ लीजिए आपका मामला फिट कर रही है। इस चीज का ध्यान रखिए। And point number ten, point number ten, अब आपको क्या करना है, उनकी सच्ची तारीफ कीजिए, उनकी सच्ची तारीफ कीजिए, उन्हें कॉम्प्लीमेंट दीजिए, कॉम्प्लीमेंट दीजिए। अब उनकी सच्ची तारीफ करनी है, उनके घर की तारीफ कीजिए, उनकी पर्सनालिटी की तारीफ कीजिए, जो भी चीज आपको अच्छी लगती है उसकी तारीफ कीजिए। अब आप मुझे बताओ एक बात, यदि आप ये टेन पॉइंट्स को फॉलो करोगे तो किसी भी व्यक्ति के साथ में आपके रिलेशंस अच्छे होंगे कि नहीं होंगे? और जब आपके उनके साथ में रिलेशंस अच्छे होंगे तो ज्वाइनिंग होगी कि नहीं होगी? आप किसी आदमी के साथ इतना करके देखो एक बार, एक बार इतना करके देखो, फिर आपके साथ ज्वाइनिंग्स नहीं होना तो मुझे बता देना आप। लेकिन लोग पता है क्या करते हैं, लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम सिर्फ एक ही है, लिस्ट में नाम तो ऐड करते जाएंगे और डायरेक्ट कुछ दिन बाद उनको सिर्फ प्लान दिखाने के लिए फोन करेंगे, बीच का कोई ठिकाना नहीं है, सीधे सीधे फोन करेंगे सिर्फ बिजनेस के लिए। और फिर क्या बोलते हैं, सर हमारी तो कोई ज्वाइनिंग आती नहीं है, हमारी तो कोई सुनता ही नहीं है, हमारे ऊपर तो कोई भरोसा करता ही नहीं है। अरे तुम्हारे ऊपर भरोसा करने लायक पहले तुम कुछ करो तो सही, डायरेक्ट ही तुम्हारे ऊपर भरोसा कर लेगा कोई।
वैसे तुम्हारी सौ में से एक ज्वाइनिंग आएगी। और इस तरीके से जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, इस तरीके को फॉलो किया ना तो मतलब सब ज्वाइन होंगे, कोई एक आधी होगा जो मना करेगा। हाँ, इसमें एक पॉइंट और नोट कर लीजिए, एक पॉइंट और नोट कर लीजिए इसमें इलेवेंथ पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर इलेवन, उनके फायदे की सोच रखिए, उनके फायदे की सोच रखिए, दिल से, दिल से उनके फायदे की सोच रखिए, दिल से उनके फायदे की सोच रखिए कि आपको उनको बेनिफिट करवाना है, बेनिफिट देना है। ये पॉइंट नंबर इलेवन, दिल से, मतलब जिस व्यक्ति को भी आप अपनी लिस्ट में लेके आ रहे हो, ये सोचिए मुझे है ना इनका फायदा करवाना है, मतलब मुझे सिर्फ ज्वाइन नहीं करना है, मुझे सिर्फ मेरे साथ जोड़ के मेरा उल्लू सीधा नहीं करना है, मुझे उनको ज्वाइन करके उन्हें पैसा कमाना है। ये थिंकिंग पैदा करो अपने अंदर, ऑलवेज थिंक लाइक that. ये जो मेरी लिस्ट में जो लोग आए ना, मुझे इनको पैसा कमाना है, मुझे इनको अचीवर बनाना है। जब आप ऐसी सोच रखोगे ना, तो आपका ऑरा पॉजिटिव क्रिएट होता है, पॉजिटिव वाइब्रेशंस क्रिएट होती हैं, और वो positive vibrations, positive aura, positive frequency उस व्यक्ति को आपके साथ में ज्वाइन करने के लिए तैयार कर। क्लियर हो गया? तो ये आपको इलेवन स्टेप्स फॉलो करने हैं अच्छे रिलेशंस बिल्ड करने के लिए लोगों के साथ। और एक चीज लास्ट, जल्दबाजी नहीं करनी है। जब तक आपका उनके साथ अच्छा रिलेशन बिल्ड ना हो जाए तब तक जल्दबाजी करने की कोशिश मत कीजिए। आप एक दो दिन के बिजनेस में नहीं हो, आप लंबे बिजनेस में हो। ये बिजनेस एक दो दिन का बिजनेस नहीं है, ये पचास सौ साल का बिजनेस है। आप ये मत सोच के करो कि जी बस मैं तो आज ही ज्वाइन हो जाए, आज ही सारे काम हो जाए। आप रिलेशन बिल्ड करना चालू कर रहे हो, कोई आपके साथ एक महीने बाद आएगा, कोई दो महीने बाद आएगा, कोई चार महीने बाद आएगा, कोई छह महीने बाद आएगा, कोई साल भर बाद आएगा, आपके साथ आएंगे जरूर, जल्दबाजी मत कीजिए। क्लियर हो गया? तो ये चीज हो गई। तो ये देखिए अभी हमारा कौन सा पॉइंट चल रहा था, रिलेशन बिल्डिंग का, राइट। ये लीजिए, तो मैंने आपको आज जो बताया, सबसे पहले मैंने आपको बड़ा बड़ी लिस्ट बनानी है, रेगुलरली अपडेट करनी है, जिन लोगों को आप लिस्ट में ऐड कर रहे हैं उनके साथ रिलेशन बिल्ड करना है।
ये काम आपको लिस्ट के ऊपर करना है, इतना काम। अब लिस्ट के बाद में आ जाता है invitation with edification. Invitation, invitation का मतलब होता है अपॉइंटमेंट लेना। इसमें जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट काम करना है, इनविटेशन में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट काम करना है, that is क्या करना है, एक ही पॉइंट बताऊंगा इसमें, बस उसी को कर लीजिएगा, बेड़ा पार हो जाएगा आपका। क्या करना है, minimum, minimum five calls every day without absence, without absence, बिना नागा किए minimum five calls every day करनी है without absent. For what? For appointment fixing. Appointment fixing के लिए, अपॉइंटमेंट फिक्स करने के लिए आपको minimum five calls every day करनी है विद कमिटमेंट। मतलब इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब देखो ये कैसे की जाती है, इसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, है ना। अभी जैसे मैंने आपको रिलेशन के बारे में बताई इतनी सारी चीजें, अब उतनी ही सारी इंपॉर्टेंट बातें इधर भी हैं, लेकिन मेरे साथ में टाइम की लिमिटेशन है, यह हमारा टाइम का लिमिटेशन है, मैं बहुत ज्यादा डिटेल यहाँ आप लोगों का टाइम नहीं ले सकता। तो आप इसके बारे में जो बहुत सारी चीजें हैं ना, वो आप लोग यदि आप मेरे साथ में आप आते हो, हमारी रेगुलर क्लासेस में आते हो, तो ये सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। लेकिन आपको minimum five calls every day करनी है। किन किन बातों का ध्यान रखना है आप जानना चाहते हो तो आप मेरी आगे क्लासेस में आ सकते हो, क्लासेस में ज्वाइन कर सकते हो, मैं एक एक चीज आपको सिखाऊंगा। इसके बाद शो द प्लान करना है। क्या करना है? शो द प्लान करना है। और इसमें भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको कहना चाहूंगा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट शो द प्लान में एक चीज कहना चाहूंगा आपसे, it is oxygen of our business. Minimum एक प्लान एवरी डे करना ही करना है। इसके अलावा you have no choice, you have no option to get success in network marketing business.
If you wish, यदि आप चाहते हो Network Marketing बिजनेस में सफल होना, it is only option, minimum one plan every day. कैसे दिखाना होता है, इफेक्टिव प्लान में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, प्लान कैसे दिखाना चाहिए, ये सारी चीजें मैं आप लोगों को सिखाऊंगा जब आप मेरे साथ रेगुलर क्लासेस में आएंगे तब, क्योंकि यहाँ उतना वक्त नहीं है कि हम सारी चीजें आपको सिखा सकें। लेकिन हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब प्लान भी पता है क्या होता है, प्लान भी पता है किस तरीके के होते हैं? दो तरीके के प्लान होते हैं, सुनिएगा ध्यान से, आज तक नहीं सुने होंगे आपने, आज पहली बार बता रहा हूं। फॉर्मेलिटी बेस्ड प्लान और result oriented plan. Formality based, result oriented. Formality based कैसे होते हैं? फॉर्मेलिटी पूरी करनी है, प्लान की गिनती पूरी करनी है। रिजल्ट ओरिएंटेड कैसा होता है? रिजल्ट निकालना है, फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी है। समझ में आ गया? अब ये रिजल्ट ओरिएंटेड प्लान कैसे दिखाया जाता है, इसमें किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, ये आपको जानना है तो फिर आपको हमारे साथ रेगुलर क्लासेस में आना चाहिए। रिजल्ट ओरिएंटेड प्लान कैसे दिखाते हैं वो हम सिखाते हैं हमारी क्लासेस में रेगुलरली। रिजल्ट ओरिएंटेड प्लान कैसे दिखाते हैं, राइट। इसके बाद फिर आ जाता है प्लान के बाद में फॉलो अप। प्लान के बाद क्या आ जाता है? Follow up. आपको पता है, एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूं, लोग प्लान से नहीं जुड़ते, लोग प्लान से नहीं जुड़ते, लोग फॉलो अप से जुड़ते हैं। किससे जुड़ते हैं? फॉलो अप से जुड़ते हैं। लेकिन फॉलो अप कैसे किया जाए, लोगों के ऑब्जेक्शंस को हैंडल कैसे किया जाए, लोगों से पैसा कैसे मांगा जाए, किन बातों का ध्यान रखा जाए कि सामने वाला व्यक्ति मना ना कर सके, ये भी है ना आपको सीखना पड़ेगा। Actually it is both science and art. आपको पता है फॉलो अप क्या होता है? Follow up is combination of art, science and human psychology. Follow up कला, विज्ञान और मनोविज्ञान, इन तीनों चीजों का कॉम्बिनेशन है। Follow up is combination of art, science and human psychology. और ये तीनों चीजें सीखनी होती है और हम आपको ये तीनों चीजें सिखाएंगे।
हम आपको तीनों चीजें सिखाएंगे। फॉलोअप में आर्ट, कला क्या दिखानी है, कलाकारी क्या दिखानी है, साइंस क्या लगानी है, साइंटिफिक स्टेप्स क्या फॉलो करने हैं, एंड ह्यूमन साइकोलॉजी, उसकी साइकोलॉजी के ऊपर अपना कब्जा कैसे करना है, उसकी सोच अपने जैसी कैसे बनानी है। आपको पता है अच्छा बॉलर कौन होता है? डू you know? आपने कभी क्रिकेट देखा हो तो अच्छा बॉलर कौन होता है गोपाल जी? अच्छा बॉलर वो होता है जो बैट्समैन से जो बैट्समैन से शॉट वहां लगवाए जहां वो चाहता है, वो होता है अच्छा बॉलर। यदि बॉलर ये चाहता है कि बैट्समैन अब की बार बॉल को कैच दे, ऐसी शॉट लगाए, और बैट्समैन वैसी ही शॉट लगाए, तो वो अच्छा बॉलर है। इसको बोलते हैं ह्यूमन साइकोलॉजी। आप प्रोस्पेक्ट से वैसा ही करवाओ जैसा आप चाहते हो, it is called human psychology. और आपको पता है network marketing leaders are the best surgeons, best neurosurgeons. Network marketing के जो अच्छे लीडर्स होते हैं ना, वो बेस्ट न्यूरो सर्जन्स होते हैं। सर्जन तो भी वो चीड़ फाड़ करके ऑपरेशन करता है। Network Marketing लीडर्स चीड़ फाड़ नहीं करते, वो चीड़ फाड़ नहीं करते, वो बिना चीड़ फाड़ के ऑपरेशन कर देते हैं। आपको पता है ये बात? वो सामने वाले के माइंड में उसको ब्रेन वॉश करके पॉजिटिव कर देंगे, उसे जो चाहेंगे वो करवा लेंगे विदाउट गेटिंग ऑपरेट, बिना माइंड खोले। डॉक्टर तो भी माइंड खोल के ऑपरेशन करता है। We use to operate without opening any one's mind. This is called human psychology. तो ये हम सिखाते हैं कैसे होगा, राइट? तो ये आपको सीखना है। उसके बाद हो गया जी be hundred percent user of products. आपको अपने प्रोडक्ट्स का हंड्रेड परसेंट यूजर बनना है, तब लोग आपके प्रोडक्ट्स को यूज करेंगे। और अपने प्रोडक्ट्स को यूज करने से आपका बिजनेस कैसे कैसे बढ़ता है वो हम सब सिखाएंगे। और साथ ही मैं आपको ये भी सिखाऊंगा, पता है क्या सिखाऊंगा मैं आपको? साथ ही ये भी सिखाऊंगा कि आपकी टीम में ज्यादा लोग प्रोडक्ट यूज कैसे करें। और छठवीं चीज।
समझ में आ गया जी? अब उसके बाद में आता है बी ए टीम प्लेयर। अब देखिए, आपके जुड़े हुए लोग आपके साथ काम कब करेंगे? जब आप एक अच्छे टीम प्लेयर बन जाओगे। जब आप एक अच्छे टीम प्लेयर बन जाओगे ना, तो जुड़े हुए लोग आपके साथ काम करेंगे। यदि आप एक अच्छे टीम प्लेयर नहीं बनोगे ना, लोग आपके साथ काम नहीं करेंगे। आप एक अच्छे टीम प्लेयर बन जाओगे, लोग ऑटोमेटिकली आपके साथ काम करेंगे। तो ये सारी चीजें आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये सीखनी पड़ेंगी। ये सारी चीजें सीखने की है। तो कितने लोगों को लगता है कि सर ये तो वाकई में सारी चीजें सीखनी चाहिए, सीखेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएंगे? कितने लोगों को लगता है? तो जितने भी लोगों को ये लगता है, नए लोगों को स्पेशली मैं कहना चाहूंगा, जितने भी लोगों को ये लगता है कि हमें ये सारी चीजें सीखनी है, आप लोगों के लिए गुड न्यूज है, मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। आप लोगों के लिए मैंने एक 90 डेज का एक लीडरशिप जर्नी करके एक प्रोग्राम स्टार्ट किया हुआ है, 90 days direct selling leadership journey. अभी हमारा उसका बैच 2 स्टार्ट होने जा रहा है। क्या स्टार्ट होने जा रहा है? बैच 2 हमारा स्टार्ट होने जा रहा है 90 days direct selling leadership journey का। और इस 90 days direct selling leadership journey में हमारा उद्देश्य होता है, दो पर्पज होते हैं हमारे। नंबर एक, आपको डिस्ट्रीब्यूटर से लीडर बनाना। नंबर दो, आपकी टीम बनवाना। आपको डिस्ट्रीब्यूटर से लीडर बनाना, नंबर दो, आपकी टीम बनवाना। ये हमारा इस ट्रेनिंग का पर्पज है। ये 90 डेज की ट्रेनिंग होती है, जिसको हमने 30-30 डेज के तीन स्लॉट्स में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट 30 डेज में हम आपको इस बिजनेस का पूरा सिस्टम सिखाते हैं। Direct selling network marketing business क्या है, क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इसके सिस्टम का पॉइंट्स कौन-कौन से हैं, उनको थियोरेटिकल प्रैक्टिकल सारी चीजें हम आपको सिखाते हैं।
फर्स्ट थर्टी डेज में। अगले थर्टी डेज में हम आपको सिखाते हैं पूरा एडवांस ट्रेनिंग और साथ में हम इंप्लीमेंटेशन करवाते हैं। जो कुछ हमने सिखाया है वो हम आपसे इंप्लीमेंट करवाते हैं। वो हम क्या करवाते हैं आपसे? इंप्लीमेंट करवाते हैं। वो हम आपको सब सिखाते हैं और जो सिखाया है वो करवाते हैं और सारी की सारी एडवांस ट्रेनिंग देते हैं आपको। इसमें आपको क्या क्या चाहिए इस बिजनेस के लिए। और अगले तीस दिन में हम आपको लीडरशिप सिखाते हैं। जो लोग आपके साथ जुड़े हैं उन लोगों को मल्टीप्लाई कैसे करना है, जो लोग आपके साथ जुड़े हैं उन लोगों के अंदर ये बिजनेस को डुप्लीकेट कैसे करवाना है, उनसे काम कैसे करवाना है, ये सब कुछ हम सिखाते हैं। देखिए सब आपके सामने है, आपके अंदर लीडरशिप डालते हैं। ये हमारा 90 डेज का कोर्स है जो एवरी डे मॉर्निंग में सुबह पांच बजे से लेके छह बजे तक क्लास होती है हमारी। इसमें लाइव इंटरेक्शन होता है मेरे साथ डेली, जैसे अभी हमारी एक क्लास हो रही है वैसे ही एवरी डे क्लास होती है जिसमें हम आपको सिखाते हैं। और इस कोर्स की जो फीस है वो है फोर ट्रिपल नाइन। ये 90 डेज की जो फीस है वो है फोर ट्रिपल नाइन। अभी सेकंड बैच के लिए हमने फीस रखी हुई है आफ्टर डिस्काउंट टू ट्रिपल नाइन। कितनी? टू ट्रिपल नाइन, यानी दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए मात्र। कितने दिन के लिए? नब्बे दिन के लिए, 90 डेज के लिए। और जो व्यक्ति अभी, सिर्फ अभी अभी अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे 90 डेज के बैच में, उनको सिर्फ पे करना है ओनली वन ट्रिपल नाइन। जो अभी पे करेंगे, जो आज के बाद पे करेंगे उनको पे करना है टू ट्रिपल नाइन। कितना? Two triple nine. जो अभी पे करेंगे उनको पे करना है वन ट्रिपल नाइन। अच्छा, इसमें आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज और है। गुड न्यूज ये है कि जितने भी जो नए लोग हैं, जो लोग आज अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको हम फर्स्ट बैच की रिकॉर्डिंग्स भी देंगे। वो अभी फर्स्ट बैच की रिकॉर्डिंग्स को सुनेंगे और जैसे ही हमारा सेकंड बैच स्टार्ट होगा उसमें उनका, उनकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। तो ये आपके पास में ये अपॉर्चुनिटी है, आप फर्स्ट बैच की रिकॉर्डिंग से भी सीखेंगे और सेकंड बैच में आप हमारे साथ में हम आके सेकंड बैच में आप रेगुलर 90 डेज की हमारे साथ क्लास करेंगे, 100% मनी बैक गारंटी के साथ। ये सारी चीजें मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं। तो आप लोगों में से जो भी सीरियसली सीखना चाहते हैं, इस ट्रेनिंग का बेनिफिट लेना चाहते हैं, एक अच्छा लीडर बनना चाहते हैं और अपनी टीम बनाना चाहते हैं, आप लोग इस ऑफर का बेनिफिट लेके आज के आज आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए मैं आपको मेरा क्यूआर कोड दे रहा हूं। इस क्यूआर कोड के ऊपर आप अपना पे करके अभी के अभी आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। कल ही आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी फर्स्ट बैच की। कल से ही आप अपनी रिकॉर्डिंग्स को सुन के आप सीखना चालू कर सकते हैं, राइट। मैं आपको जस्ट एक बार, जस्ट मिनट, मैं आपको एक बार मेरा क्यूआर कोड दिखा देता हूं एक सेकंड में। आप इस क्यूआर कोड के ऊपर आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। आज पे करेंगे आप, इसमें रजिस्ट्रेशन आप करवाना चाहते हैं, आपको वन ट्रिपल नाइन पे करना है। आज के बाद आप पे करेंगे, आपको टू ट्रिपल नाइन पे करना है। जस्ट मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ फास्ट, ये लीजिए वन ट्रिपल नाइन आपको पे करना है ओनली। ये एक बार आप क्यूआर कोड का फोटो ले लीजिए। जो लोग इसका बेनिफिट लेना चाहते हैं, ये क्यूआर कोड आपके सामने आ गया है। जो लोग भी अपना रजिस्ट्रेशन करके अभी बेनिफिट लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। बाकी जो लोग हमारे साथ ऑलरेडी इस बैच में, फर्स्ट बैच में जो लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं, आप लोग अपना अनुभव शेयर कर सकते हैं। चैट के माध्यम से आप बता सकते हैं कि आपका कैसा अनुभव है, आप लोग सीख रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है। जो चीजें मैंने आपको, जो इन लोगों को जो सबको बताई हैं कि ये चीजें मैं सिखाता हूँ, ये चीजें आप लोग सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो। जस्ट कमेंट बॉक्स में आप लोग एक बार लिख दीजिए कि ये सारी चीजें आप लोगों को सीखने को मिल रही हैं कि नहीं मिल रही हैं, जो मैंने अभी सारे लोगों से कमिट किया है। एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में लिख दीजिए आप लोग, ये सारी चीजें आप लोग सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो। ये सारी चीजें आप लोगों को सीखने को मिल रही हैं कि नहीं मिल रही हैं। जो जो चीजें मैंने अभी कमिट की, वादा किया इन लोगों से कि ये सारी चीजें मैं आप लोगों को सिखाऊंगा, तो आप एक बार चैट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप लोगों को सीखने को ये सारी चीजें मिल रही हैं या नहीं मिल रही। आप देख सकते हैं, सारे लोगों का कमेंट देख सकते हैं। मैं बोलने का चांस ज्यादा इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि मेरे पास में टाइम कम है, मुझे एक और ट्रेनिंग लेनी है अभी। बस मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहूंगा कि एक बार आप चेक कर लीजिए, देख लीजिए कि जो लोग ऑलरेडी सीख रहे हैं वो लोगों को ये सारी चीजें मिल रही हैं कि नहीं मिल रही हैं। और यदि इनको मिल रही हैं तो डेफिनेटली आपको भी मिलने वाली है। आप चेक कर सकते हो।
आप लोग देख सकते हैं ये सारे के सारे लोग सीख रहे हैं, ये सारी चीजें लोगों को सीखने को मिल रही हैं। बहुत बढ़िया तरीके से सब लोग बेनिफिट ले रहे हैं। आप लोग भी यदि बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आज आपको पे करना है वन ट्रिपल नाइन, आज के बाद आपको पे करना है टू ट्रिपल नाइन, राइट। ये आप लोगों के पास में अपॉर्चुनिटी है, चॉइस है। इसके बाद आप फिर मुझसे ये नहीं कहेंगे कि सर आपने ऑफर नहीं दिया था। और थर्ड बैच की फीस रहेगी minimum five thousand, four triple nine. Third batch, हमारा फर्स्ट बैच की फीस थी टू थाउजेंड, जो मैं आज आपको ऑफर में दे रहा हूँ। सेकंड बैच का रहेगा मिनिमम थ्री थाउजेंड, आज के बाद यदि आप पे करेंगे। एंड थर्ड बैच आपको पे करना होगा फाइव थाउजेंड। अब आप देखिए इस बैच का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आप आज अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आज रात को बारह बजे से पहले पहले जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उन लोगों को कल ही उन लोगों को कल ही सारी की सारी वीडियोस मिल जाएंगी फर्स्ट बैच की, जो वीडियोस सुन के आप सीखते रहोगे। और सेकंड बैच में आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, जैसे क्लासेस स्टार्ट होंगी आपकी सेकंड बैच में आपके रेगुलर क्लासेस चालू हो जाएंगी। किसी के मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन है तो आप लोग पूछ सकते हैं। एनी डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन किसी के भी मन में कोई भी है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए, वेरी गुड, कोई डाउट क्वेश्चन कंफ्यूजन नहीं है तो अब हम इस सेशन को यहीं पे क्लोज करेंगे। आप में से जितने भी लोग चाहते हैं रजिस्ट्रेशन करवाना, क्यूआर कोड मैंने आपको दिखा दिया था। वंस अगेन मैं एक बार दिखा देता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके ऊपर आपको पे करना है और मुझे उसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पे भेजना है। इसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप के ऊपर भेजना है, पेमेंट लेके, पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो ये आप लोगों के पास एक अपॉर्चुनिटी है, आप लोग जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए, ये सारी चीजें सीखिए, इस बिजनेस में बेहद सफल होइए। मैं आपको बताऊं, मुझे ये सारी चीजें सिखाने वाला कोई नहीं था, और यदि ये सारी चीजें हमने सीख ली होती तो हमने और बहुत बड़ा काम कर दिया होता आज की तारीख में इस इंडस्ट्री में। हम चाहते हैं कि जो कमी हमारे साथ रही, जो चीजें हमने खुद सीखी, मेहनत कर करके सीखी, वो चीजें हम आप लोगों को सिखा रहे हैं। बस इसका फायदा ले लीजिए और अपने समय को बर्बाद होने से बचा लीजिए। और जैसे जैसे हम करवाते जा रहे हैं, यदि ईमानदारी से आप वैसे वैसे करते जाओगे ना, आपका समय, पैसा, एनर्जी सब कुछ वेस्ट होने से बचेगा और आप बहुत जल्दी बहुत पैसा कमा पाओगे। तो आप, आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं। बेस्ट विशेस आप लोगों के सेकंड बैच के लिए। बाकी सेशन को हम लोग यहीं पर क्लोज करेंगे। सभी को नमस्कार।